Hello guys, welcome back to my YouTube channel. हम आपको आज इस tutorial में ट्रेड फिटर के मॉड्यूल वन बेसिक फिटिंग के एमसीक्यू क्वेश्चन कराएंगे, जो कि आपके CBT exam के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, क्वेश्चन नंबर 21, फाइल के एक्स के रूप में चिन्हित भाग को नाम दें। इसमें डियर एक आपको फाइल की इमेज देखने को मिल रही होगी और नीचे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है, और आपको एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताना है। ठीक, तो यहाँ पे हमें number B is correct answer. Tag, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा, इसके बाद जो आपका पीडीएफ में दिया गया है ऑप्शन, वह आपका ए नंबर ऑप्शन है। ठीक है, ये निम्मी की जो बुक है उसमें ये जो इमेज बना हुआ है और वहां पे डिटेल्स में बताया गया है, वह ऑप्शन क्या होगा, टैग होगा। ठीक है, लेकिन जो आपको CBT exam में क्वेश्चन को सही करना है वहां पे option number A is right रहेगा। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। अगर अभी तक आपने हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप इसको कर लीजिए। ठीक है डियर, नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22, एक ट्राई स्क्वायर का उपयोग क्या है। एक ट्राई स्क्वायर का हम लोग उपयोग कहाँ पे करते हैं, तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि ट्राई स्क्वायर, ट्राई स्क्वायर आपका कैसा है। ये एक आपका जो औजार होता है, ये आपका चेकिंग औजार होता है। क्या करते हैं, इससे हम लोग चेक करते हैं। ठीक है डियर, अब जो आपके ट्राई स्क्वायर होते हैं वो आपके कितने प्रकार के होते हैं ये आपको पता होना चाहिए। तो ये आपके चार टाइप के होते हैं। एक फिक्स टाइप होता है, एडजस्टेबल टाइप होता है, डाई मेकर टाइप होता है और एल स्क्वायर टाइप होता है। ये तो आपको पता हो गया कि ट्राई स्क्वायर चार प्रकार के होते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं ट्राई स्क्वायर की। तो आकृति में आप ट्राई स्क्वायर देख पा रहे होंगे। इसका जो बेस है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्टॉक बोलते हैं, ये किसका बना होता है, या एमएस या कास्ट आयरन का बना होता है। ठीक है डियर, जो इसका ब्लेड होता है वो किसका बना होता है ये भी आपको पता होना चाहिए। पता है तो ये चीज आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ठीक है डियर, तो इसके बाद ये जो हम लोग इसको चेक करते हैं तो क्या चेक करते हैं हम लोग, इससे राइट एंगल चेक करते हैं। इसका question number A is correct answer. ठीक है डियर, देख पा रहे होंगे question number A is correct answer. Right angle check करने के लिए, समकोण की जांच करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, ट्राई स्क्वायर का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 23, कौन सा मार्किंग मीडिया जहरीला है। ठीक है डियर, इसमें आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और इस चार ऑप्शन में से एक आपको सही ऑप्शन बताना है। ठीक है, इस जगह आपको ये पता होना चाहिए कि मार्किंग मीडिया कितने प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से मार्किंग मीडिया होते हैं और कहाँ पे उनका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे मार्किंग मीडिया की अगर बात करें कि कौन सा जहरीला है तो option number C is correct answer, copper sulphate. ठीक है डियर, क्वेश्चन नंबर 24 की अगर हम लोग बात करें, क्वेश्चन नंबर 24 में पूछ रहा है यूनिवर्सल सरफेस गेज का कौन सा सब्सक्राइबर को पकड़ता है, कौन सा हिस्सा सब्सक्राइबर को पकड़ता है। ठीक है डियर, तो इसमें एक आपको इमेज देखने को मिल रही होगी डियर। ठीक है, ये आपकी किसकी है, यूनिवर्सल सरफेस गेज की है। ठीक, तो अब इसके सही ऑप्शन की अगर हम लोग बात करें तो ऑप्शन नंबर ए इज इसका करेक्ट आंसर। ठीक है, स्नेक यहाँ पे इस स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये सब्सक्राइबर है, ये इसका स्पेंडल है और ये इसका वी ग्रुप प्लेट है और ये बेस है। इस आकृति में, इमेज में इसमें सारे नाम दिए गए हैं किसके, यूनिवर्सल सरफेस गेज के। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 25 की अगर हम लोग बात करें, क्वेश्चन नंबर 25 में पूछा जा रहा है इस वॉइस का क्या नाम है। इसमें डियर एक आपको इमेज देखने को मिल रही होगी और नीचे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, नीचे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। इसमें से पूछा जा रहा है कि इसका नाम क्या है। तो इसकी अगर हम लोग बात करें तो इसको हम लोग हैंड वाइस के नाम से जानते हैं। आंसर नंबर इसका सी इज करेक्ट आंसर. ठीक है, तो अब यहाँ पे हमें पता होना चाहिए कि जो आपकी वॉइस होती हैं वो कितने टाइप की होती हैं, तो सात प्रकार की आपकी क्या होती हैं, वॉइस होती हैं। ठीक है डियर, इसके अलावा आकृति में आप पिन वाइस, पाइप वाइस देख पा रहे होंगे और क्विक रिलीज वाइस देख रहे होंगे। ठीक है डियर, नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की अगर हम लोग बात करें तो क्वेश्चन नंबर 26 में पूछा जा रहा है कुछ स्टॉक के बाद एक नया हेक्सा ब्लेड ढीला हो जाता है, इसकी वजह है। ठीक है डियर, एक हेक्सा ब्लेड हम लोग जब हेक्सा फ्रेम में लगाते हैं और जब उससे हम लोग वर्क करते हैं तो थोड़े टाइम के बाद वो क्या हो जाता है, ढीला हो जाता है। तो इसके अगर सही ऑप्शन की अगर हम लोग बात करें, option number A is correct answer, ब्लेड खिंच जाना। क्या होता है, जब हम हेक्सा ब्लेड से किसी भी जॉब को अगर काटते हैं या मटेरियल को काटते हैं तो हेक्सा ब्लेड क्या होता है, हीट होता है। हीट होने के कारण मटेरियल क्या होता है, खिंचता है, तो वो क्या हो जाता है, ढीला हो जाता है। नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की अगर हम लोग बात करें, क्वेश्चन नंबर 27 में बताया जा रहा है पहले कट और पतले वर्क सीट को काटते समय दांत बहुत आसानी से क्यों टूटते हैं। इसमें भी डियर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। साइड में एक आपको इमेज देखने को मिल रही होगी। ठीक है डियर, इसमें दांत आपको टूटते हुए दिख रहे होंगे और मटेरियल उखड़ता हुआ। तो इसके सही ऑप्शन की अगर हम लोग बात करें, option number D is correct answer. हाथ का बल केवल कुछ दांतों पर काम करता है। ठीक है, जो हम लोग प्रेशर देते हैं काटने के लिए, फोर्स देते हैं, तो क्या होता है, कुछ दांतों पर कार्य करता है, इसलिए क्या होते हैं, टूट जाते हैं। नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 की अगर हम लोग बात करें, 28 में पूछा जा रहा है कॉर्नर और जॉइंट पर मटेरियल को चोखर करने के लिए किस छेनी का उपयोग किया जाता है। ठीक है डियर, तो इसमें आपको पहले पता होना चाहिए कि कितने टाइप की आपकी क्या होती है, चीजल होती हैं। ठीक है, तो इसमें सही ऑप्शन की अगर हम लोग बात करें, option number C is correct answer, diamond point chisel. Screen पे आप देख पा रहे होंगे ये एल शेप पे ये क्या है, कॉर्नर। इस पे अगर मटेरियल लगा है तो हम कौन सी छेनी से क्या करते हैं, ये निकालते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे कौन सी छेनी का प्रयोग करते हैं, डायमंड पॉइंट छेनी का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 29। 29 क्वेश्चन में पूछा जा रहा है एक आकृति देके एक्स के रूप में चिन्हित हथौड़े के नाम भाग का क्या नाम है, या हथौड़े के भाग का नाम बताओ। ठीक है डियर, तो इसमें एक आपको इमेज देखने को मिल रही होगी जो कि एक हैमर की है और एक्स के रूप में चिन्हित जिस पॉइंट पे इंडिकेट कर रहा है उसका आपको नाम बताना है। नीचे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और सही ऑप्शन आपको बताना है। तो इसके सही ऑप्शन की अगर हम लोग बात करें, option number C is correct answer. ठीक है, साइड में एक आप इमेज देख पा रहे होंगे, इसमें जो भी आपका हैमर है उसके सारे पार्ट्स के नाम दिए गए हैं। ठीक है डियर, पॉइंट होता है, पिन होता है, चिक होता है, फेस होता है, आई होल होता है, वेज होता है और इसका जो हैमर का हैंडल होता है वो आपका आकृति पे इस तरीके से बना हुआ है। नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीस की अगर हम लोग बात करें, क्वेश्चन नंबर तीस में एक आपको इमेज देखने को मिल रही होगी, कटने वाले छेनी पर प्रतीक इस तरीके से आपका साइन द्वारा कोण को प्रदर्शित करते हैं। यहाँ पे आपके तीन दिए हुए हैं, अल्फा बीटा गामा आपको दिया गया है और नीचे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। सही ऑप्शन इसमें आपको बताना है। तो इसमें सही ऑप्शन की अगर हम लोग डियर बात करें तो option number A is correct answer. अब साइड में एक आपको इमेज देखने को मिल रही होगी, ठीक है डियर, इसमें आपको अल्फा बीटा गामा के तीनों पॉइंट बताए गए हैं, ठीक है, तीनों कोण तीनों पॉइंट बताए गए हैं, तो आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस। क्वेश्चन नंबर इकतीस में बताया जा रहा है धातु की उस गुण का नाम बताइए जिसमें वह बिना टूटे तार में खींचा जा सकता है। ठीक है डियर, तो धातु के अलग-अलग गुण होते हैं, तो इसमें आपको बताना है कि एक धातु है, उस धातु को बिना टूटे और खींचकर हम क्या बना सकते हैं, उसका वायर या तार बना सकते हैं। तो इसके सही ऑप्शन की अगर बात करें, option number A is correct answer, ductility. ठीक है डियर, ये एक धातु का गुण होता है जो कि वो बिना टूटे एक लंबा सा तार बना सकती है। नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस। क्वेश्चन नंबर बत्तीस में बताया जा रहा है थिम्बल के एक डिवीजन की स्टेम्बल मूवमेंट क्या होगी जब स्पेंडल थ्रेड 0.5 mm पिच का है। इसमें डियर आपको कुछ डिजिट दिए गए हैं जो कि ऑप्शन है, आपको ये क्वेश्चन याद कर लेना है। बाकी ये सॉल्विंग क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करेंगे तो टाइम लगेगा। आपको क्वेश्चन याद कर लेना है, ऑप्शन याद कर लेना है और इसका जो सही आंसर है, answer number A is correct answer, 0.01 mm। ठीक है डियर, नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस। क्वेश्चन नंबर तैंतीस में बताया जा रहा है इस वर्नियर कैलिपर की रीडिंग क्या है। इसमें डियर एक आपको रीडिंग दी गई है और इसमें आपको चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं और सही ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। तो इसके सही ऑप्शन की अगर हम लोग बात करें, option number D is correct answer. ठीक है डियर, नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस। क्वेश्चन नंबर चौंतीस में बताया जा रहा है इस वर्नियर वेबर प्रोटेक्टर की रीडिंग क्या है। इसमें एक आपको रीडिंग दी गई है और एक एरो दिया जा रहा है, इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि इसकी जो सही रीडिंग है वो क्या है। ठीक है डियर, तो इसके सही ऑप्शन की अगर हम लोग बात करें, ऑप्शन नंबर इसका क्या रहेगा, तो इसके सही ऑप्शन की अगर हम लोग बात करें, option number B is correct answer. ठीक है, नेक्स्ट आगे देखते हैं डियर, इस तरीके के क्वेश्चन आपको क्या करना है, इमेज को और उसके ऑप्शन को याद रखना है। जैसे ही आपका CBT एग्जाम होगा, इस तरीके के क्वेश्चन अगर आपको देखने को मिलते हैं तो आप उसको आंसर को देख के आप टिक करिएगा। ठीक है डियर, नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 35, फिलर गेज का उपयोग क्या है। फिलर गेज का उपयोग क्या है, इसमें डियर आपको एक फिलर गेज देखने को मिल रहा होगा और नीचे आपको ये चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसमें से सही ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। तो आप अगर अच्छे से मेजरिंग टूल को पढ़े होंगे तो आपको पता चल जाएगा कि फिलर गेज का क्या उपयोग है। ऑप्शन ए कह रहा है चौड़ाई की जांच करना, ऊंचाई की जांच कर, लंबाई की जांच करना। ऑप्शन डी कह रहा है मिलाने वाले भागों के बीच की गैप की जांच करना। तो option number D is correct answer. ठीक है, दो जॉबों के बीच में या दो भागों के बीच में जो एयर गैप होता है या जो गैप होता है उसको हम लोग फिलर गेज से क्या करते हैं, चेक करते हैं। नेक्स्ट आगे देखते हैं डियर क्वेश्चन नंबर 36। क्वेश्चन नंबर 36 में पूछा जा रहा है इस डायल कैलिपर में माप पढ़ें। इसमें एक आपको डायल कैलिपर दिया गया है और उसमें कुछ रीडिंग शो कर रही है और इस रीडिंग को पढ़ के आपको बताना है कि उसमें क्या सही है। नीचे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और सही ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। तो इसके सही ऑप्शन की अगर बात करें, option number D is correct answer. ठीक है डियर, नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 37। क्वेश्चन नंबर 37 में पूछा जा रहा है एक गैंग ड्रिल मशीन क्या ऑपरेशन किया जाता है। साइड में आप एक आपको गैंग ड्रिलिंग मशीन का मशीन देखने को मिल रही है और उसी से रिलेटेड नीचे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और सही ऑप्शन इसमें आपको बताना है। नेक्स्ट और भी प्रकार की मशीनें होती हैं जो कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। ये सारी आपकी कैसी मशीनें हैं, गैंग ड्रिलिंग मशीन है। ठीक है, इससे अलग-अलग बिट बांध के अलग-अलग ऑपरेशन एक साथ किए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका डी is correct answer.
ठीक है डियर, नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस। क्वेश्चन नंबर अड़तीस में पूछ रहा है बैरियर वर्नियर वेवर प्रोटेक्टर में स्टॉक का क्या अभिमेय हिस्सा कौन सा है। ठीक है डियर, तो इसमें आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपको सही ऑप्शन सिलेक्ट करना है। ठीक है, तो इसमें सही ऑप्शन की अगर हम लोग बात करें तो option number B is correct answer, dial. ठीक है डियर, ये आपका क्या है, डायल है। इसमें आकृति पे देख पा रहे होंगे सारे पार्ट्स के नाम लिखे हैं, जो कि आप इसको पढ़ सकते हो और याद कर सकते हो। अगर और भी तरीके से क्वेश्चन को पूछता है तो आप आसानी से बता पाओगे। नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनतालीस, फाइल के एक्स के रूप में चिन्हित भाग के नाम दो। या जैसा कि आपका पहला क्वेश्चन था सेम वैसे ही आपका उनतालीस नंबर क्वेश्चन है, बस इसमें एक्स के चिन्ह जो है उसको चेंज कर दिया है। नीचे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और सही ऑप्शन इसमें आपको सिलेक्ट करना है। तो इसके सही ऑप्शन की अगर हम लोग डियर बात करें, option number C is correct answer, ferrule, ferrule. ठीक है डियर, तो इमेज में अगर आप जो भी tools हैं उनके सारे नाम पता हैं, उनके सारे काम पता हैं और वो tools किस पदार्थ का बना है ये अगर आपको पता है तो tools से जितने भी पूछे जाने वाले क्वेश्चन हैं वो आप आसानी से कर लोगे। नेक्स्ट आगे देखते हैं डियर क्वेश्चन नंबर चालीस, जॉब को फिनिश्ड साइज के करीब लाने के लिए किस फाइल का उपयोग किया जाता है। ठीक है डियर, जैसे कि आप जॉब बनाते हो, जॉब फाइनल या फिनिश होने के टाइम पे हम लोग क्या करते हैं, उस जॉब को फिनिशिंग के लिए किस फाइल का उपयोग करते हैं ये आप कह सकते हैं या ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इसके सही ऑप्शन की अगर हम लोग बात करें तो ऑप्शन नंबर इसका क्या सही है ये आपको बताना है। तो option number C is correct answer, second cut file. Second cut file का प्रयोग करके हम लोग क्या करते हैं, जॉब को फिनिशिंग की तरफ लाते हैं। अगर वीडियो आपको यूजफुल लगा हो तो आप अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और लाइक कर दें वीडियो को। वीडियो को देखने के लिए थैंक यू.